हलो एब्रिवन, वेलकम टो माई चैलनल नेहा से मैजिनेशन बॉक्स दोस्तों मेरा नाम नेहा शर्मा है और ये मेरी फर्स्ट वीडियो है इस वीडियो में मैं बनाने जा रहे हूँ एक DIY डेकॉर पीस जो बनाऊंगी मैं इस तरह की कोईन से ये हमारे पास बहुत पुराना कोईन कलेक्शन रखा हुआ था जो 90's के टाइम का कोईन कलेक्शन है तो मैं इसी से बनाऊंगी सोचा कि चलो इसे ही यूज़ कर लिया जाए और साथ ही मेरे पास ये बोट रखा तो जो काफी ठेक है और ये जो कोईनस हैं इनको मैंने इनके शेप्स के एकोर्डिंग डिवाइट कर लिया है और इसके बाद जो सबसे पहला प्रोसेस मैंने स्टार्ट किया है वो है पॉडर कम्प्लीट करना मैंने पॉडर पर करके कोई स्टिक करोंगी इस तरीके के कोई मैं स्टिक कर रहे हूँ ये देखिए दोस्तो बॉर्डर अल्मूस्ट कम्प्लीट हो चुका है पूरे अच्छे से में कोई लग चुके हैं अब मैंने ये भगवान गौतम बुद की पिक्चर मैंने ड्रौ की थी जो पीड के दियानमगन बैठे हुए है तो मैं सबसे पहले इस पीड को जो ये ट्री है उसे कम्प्लीट करोंगी मैंने अच्छे से ये फैविकॉल एपलाई कर लिया है बहुत अच्छे से और फिर मैं इसके उपर मैं कॉइंस एक एक करके कॉइंस लगाऊंगी जिससे इतनी अच्छे से मैंने थिक लियर लगा ली है फैविकॉल की जिससे ये कॉइंस पिलकुल नहीं लें झाल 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 देखिए दोस्तों इस तरीके से सारी कॉइंस मैंने लगा ली हैं पीड आल्मोस्ट कम्प्लीट हो चुका है और अच्छे से कॉइंस सभी कॉइंस अलगत शेपकेस्ट लग चुके हैं अब यह जो कॉतम बुथ हैं मैं इन पर ब्लैक कलर फैब्रिक पेंट मैं एक्रेलिक सारी क्या है झाल झाल कि दूस्तों मेरे पास यह तरीके की वाटर कलर रखे थी गोल्डन कलर और एक की सिलवर कलर जो इस इंपर सिलवर कलर क्या रहा है जो मैं इन पर सिलवर कलर अप्लाई करूंगे जैसा थोड़े सी शैनिंग आजया है और इसे जो golden color के coins हैं मैं इन पर golden color apply करूँगी इस apply करने से color apply करने से क्या है कि इस पर हलकी सी shining आ जाएगी क्योंकि काफी पुराने coins हैं जो ऐसे पड़े हुए थे तो अब देखें दोस्तों ये मेरे पास एक chain थी दो या तीन मीटर में ये रूपे मीटर ये chain आ गई थी तो इसे लगा कर मैं ये border complete करूँगी और ये देखें दोस्तों ये है इसका complete look जो मुझे बहुत ही सुन्दा लग रहा है बहुत प्यारा लग रहा है आपकी भी इस तरीकी की कोई hobby है किसी चीज़ को collect करने की किसी चीज़ का collection की तो आप मुझे comment में ज़रूर बता है साथ ही मेरे चैनल को like करें share करें subscribe करें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए bye bye